तो ये है आपका सेट डी। क्वेश्चन इधर उधर होगा बट आप मिला लीजिएगा, और सेट कोई भी होगा बट क्वेश्चन तो सेम ही सेम दे रहा है, बट भले ही क्वेश्चन की संख्या इधर उधर है लेकिन ऑप्शन सेम है, तो आप लोग मिला लेंगे। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है इनडायरेक्ट स्पीच से सवाल पूछा है, माने डायरेक्ट इनडायरेक्ट से, माने नरेशन से सवाल पूछा है, ठीक है। He said to the girl did you do this, तो इसमें दिए गए ऑप्शन में सही विकल्प को चुनना है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका तिरानवे का D is the right answer. और अगला प्रश्न देखेंगे चौरानवे का, चौरानवे का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है पंचानवे, we can make no progress if we continue working, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा option B with this condition, ठीक है ना। छियानवे का देखेंगे, छियानवे दिया है और छियानवे का उत्तर है आपका सी। मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट जो है ना क्वेश्चन और डायरेक्ट उसका दिए गए विकल्प में सही उत्तर में लगा रहा हूँ, आप लोग मिला लीजिएगा, ठीक है। तो छियानवे का सी हो जाएगा। अब उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे बयासी नंबर, ही डैश डैश रत्न, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका बयासी का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी स्कॉल्डेड, ठीक है ना। क्योंकि ही सी ई टी के नाम के साथ ए सी एस लगता है, या ही के साथ अगर हेल्पिंग वर्ब है एम इज आर है, तब जा कर के आने वाला मेन वर्ब में आई एन जी हो जाएगा। अगर हेल्पिंग वर्ब है तब तो स्कोल्ड तो स्कोल्ड तो हो भी सकता है बट स्कोल्ड तो होगा नहीं, क्योंकि स्कोल्ड तो ऑलरेडी वर्ब वन है, ठीक है ना। और स्कॉल्डिंग तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है नहीं, ठीक है ना। और हैव स्कॉल्डेड तो होगा नहीं क्योंकि ही के साथ हैज़ लगता है और ही सी टेक नाम के साथ डायरेक्ट मेन वर्ब के साथ ए सी एस लगता है, तो इसलिए यहाँ पर फाइनली आंसर स्कॉल्डेड ही हो जाएगा। Option B is the right answer. उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे, I was dancing when she, तो when she arrives तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ ऑलरेडी वाज दिखा दिया है, तो व्हेन शी हैड अराइव्ड हो जाएगा, option D is the right answer, यानी तिरासी का डी सही होगा, ठीक है। अगर हम समझाएंगे तो थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा, इसलिए हम क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट जो है ना दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर लगा दे रहे हैं, आप लोग मिला लीजिएगा। चौरासी का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद से है यहाँ पर ट्रांसलेशन दिया है, ट्रांसलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, तुम स्कूल कब जाते हो, तो when do you go to school, option D is the right answer, ठीक है ना। अगला प्रश्न दिया है पंद्रह नंबर, और पंद्रह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न है सोलह, सोलह का हो जाएगा आपका ए, ठीक है। सत्रह नंबर प्रश्न दिया है, सत्रह का हो जाएगा आपका सी, ठीक है। उसके बाद से अठारह नंबर प्रश्न दिया है और अठारह का हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे उन्नीस नंबर, और उन्नीस का आ, सही उत्तर हो जाएगा option C thinner and a crescent. उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे बीस नंबर, और बीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए फॉरेस्ट।
अगला प्रश्न देखेंगे 21 नंबर, 21 नंबर का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हार्वेस्टिंग। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे छियासठ, छियासठ का स्पेलिंग बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना, ऊपर भले कट गया है बट स्पेलिंग बेस्ड क्वेश्चन है। कैरियर का अलग अलग मैंने करके दिया हुआ है, इसमें सही मैंने स्पेलिंग के साथ आपको ऑप्शन को चुनना है, ठीक है। तो कैरियर का सही स्पेलिंग देख लीजिए, तो छियासठ का आपका सही उत्तर क्या होगा वो देखिए, तो option A is the right answer. उसके बाद से आप देखेंगे छियासठ के बाद है आपका सड़सठ नंबर प्रश्न सिक्सटी सेवन, तो option D is the right answer, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखेंगे, ठीक है ना, साइनोनिज्म एंटोनिज्म से भी प्रश्न उठाया, बहुत आसान है, ठीक है ना। साइनोनिज्म, तो साइनोनिज्म ऑफ कॉक्स क्या हो जाएगा आपका अड़सठ का डी, ठीक है ना। उसके बाद से आपका है फ्रूटलेस का साइनोनिज्म क्या हो जाएगा सिक्सटी नाइन का ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद से आपका है अगला प्रश्न चौवन, क्वेश्चन की संख्या भले इधर उधर हो गया स्कैन करते समय, बट आप लोग मिला लीजिएगा, ठीक है ना। तो आपका फिफ्टी फोर का क्या हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, इज़ द राइट आंसर. और उसके बाद से पचपन नंबर प्रश्न देखेंगे ज़रा, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है ना, नेशनल पोएट्री। उसके बाद से है छप्पन, छप्पन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे बाईस नंबर, ठीक है ना, बाईस नंबर देखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा आपका बाईस का सही उत्तर ऑप्शन ए, ठीक है। उसके बाद से तेईस नंबर प्रश्न को देखेंगे तो तेईस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। उसके बाद से चौबीस नंबर प्रश्न को देखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा आपका चौबीस का आई थिंक ए ही होना चाहिए, हाँ ए हो जाएगा। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे आठ नंबर प्रश्न देखेंगे, आठ का हो जाएगा डी। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे नौ नंबर प्रश्न है आपका सी हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे दस नंबर, दस का हो जाएगा आपका सी। आगे देखेंगे सैंतीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, तो सैंतीस का ए हो जाएगा, हार्ट कॉजेज पेन, सही बात है। यहाँ पर देखिए Radha friend is dash dash about her, तो अड़तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सेटिस्फाइड, ठीक है ना। उसके बाद से थर्टी नाइन नंबर प्रश्न को देखेंगे, option C is the right answer, ठीक है ना, सॉरी। उसके बाद से हो जाएगा यहाँ पर फोर्टी नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, option D is the right answer, ठीक है। उसके बाद से आप सेवेंटी थ्री को देख लीजिए, ये है एक्टिव पैसिव वॉइस से, जो मैंने इसी चैनल पर वीडियो ऑलरेडी बनाया है विथ ट्रिक हंड्रेड परसेंट कि एक्टिव से पैसिव और पैसिव से एक्टिव में कैसे बदलते हैं। बहुत ही आसान ट्रिक के साथ मैंने वीडियो अपलोड किया है, उसको आप लोग देख लीजिएगा ताकि आने वाले आपका नेक्स्ट एग्जाम के लिए भी बहुत अच्छा मतलब प्रिपरेशन हो जाएगा। तो तिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा option C, can we send the parcel tomorrow. उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है और वो भी एक्टिव पैसिव वॉइस है, तो चौहत्तर का सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। अब आगे प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न है वो है कि ग्यारह नंबर प्रश्न है और उसका सही उत्तर हो जाएगा ग्यारह नंबर प्रश्न का ऑप्शन ए। उसके बाद से बारह नंबर प्रश्न देखेंगे, बारह नंबर प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ा सा डाउट है लेकिन ऑप्शन ए ही होना चाहिए, ठीक है, सैड हो जाएगा क्योंकि मैंने बहुत मिलाया, कोशिश किया, बट एनीवे। अब तेरह नंबर प्रश्न देखेंगे, तेरह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। चौदह नंबर प्रश्न देखेंगे, चौदह नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। उसके बाद से है चार नंबर प्रश्न, चार का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है ना। उसके बाद से पाँच नंबर का प्रश्न है और पाँच नंबर देखेंगे, पाँच का सही उत्तर हो जाएगा ए। उसके बाद से छः नंबर प्रश्न देखेंगे, छः का उत्तर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। सात नंबर प्रश्न देखेंगे और सात का हो जाएगा बी, ठीक है। उसके बाद से है अगला प्रश्न फोर्टी फाइव नंबर, और फोर्टी फाइव नंबर प्रश्न को देखेंगे, फोर्टी फाइव का हो जाएगा आपका सी, ठीक है। उसके बाद से है फोर्टी सिक्स नंबर प्रश्न और उसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, ठीक है, आगे देखते हैं। अगला है सैंतालीस नंबर, ठीक है ना, सैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। और ट्वेंटी नाइन नंबर है, उसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। थर्टी नंबर प्रश्न को देखेंगे और इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। और थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है वो है, उसका ऑप्शन हो जाएगा option B is the right answer. और उसके बाद से थर्टी टू, और थर्टी टू का सही उत्तर हो जाएगा cook, option B is the right answer. अब यहाँ देखिए ट्रांसलेशन बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना, तो वह दो दिन से बीमार है तो हो जाएगा he is sick for two days, option D is the right answer. क्या आप मुझसे नाराज़ है, तो are you angry with me, तो option A is the right answer, ठीक है। उसके बाद से हो जाएगा, देखिए फिर एक्टिव पैसिव से सवाल पूछा है, पचहत्तर नंबर प्रश्न है और पचहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा option C, are we being not cheated by them. उसके बाद से अगला प्रश्न भी पैसिव एक्टिव से पूछ दिया है, तो छिहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। उसके बाद से फिर अगला भी प्रश्न पैसिव एक्टिव से ही है, तो सतहत्तर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे थर्टी थ्री, ठीक है, थर्टी थ्री का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे थर्टी फोर, थर्टी फोर का सही ऑप्शन हो जाएगा an I A S officer, option A is the right answer. उसके बाद से थर्टी फाइव है, तो थर्टी फाइव का सही उत्तर हो जाएगा ए। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का सही ऑप्शन हो जाएगा बी, ठीक है। फोर्टी एट नंबर देखेंगे, फोर्टी एट का, फोर्टी एट में द डैश डैश, मुझे लगता है कि The music of B होना चाहिए, बट आप लोग थोड़ा सा किताब से मिला लेंगे, बहुत खोजने का प्रयास किया बट मिला नहीं, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे 49, who is challenging the mountain, तो 49 का, 49 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद से अगला 50 देखेंगे, ठीक है ना, what is suggested to avoid allergy, तो 50 का सही उत्तर हो जाएगा option A wearing pollen mask. अब आगे प्रश्न देखेंगे, अब देखिए यहाँ से एक नंबर हो गया, ठीक है ना। अगला एक नंबर का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना। दो का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, और तीन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे 41 नंबर, 41 का हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। उसके बाद से है, उसके बाद से आप देखेंगे, उसके बाद से एक मिनट, हाँ 41 का हो गया आपका ऑप्शन डी। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे 42, 42 का हो गया ऑप्शन डी, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे 43, 43 का ऑप्शन हो जाएगा B is the right answer. उसके बाद से 44 है आपका, 44 का हो जाएगा ए। उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे 25, 25 का हो जाएगा ए, ठीक है ना। 26 देखेंगे, 26 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे 27, 27 का सही उत्तर हो जाएगा ए, ठीक है ना। 28 देखेंगे और 28 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे और देखेंगे सब्जेक्ट दे दिया I dash dash study studying with studying English, ठीक है ना। तो यहाँ पर सीधी सी बात है, आई के साथ डिड तो लगेगा नहीं, हैव लगेगा नहीं, हैड लगेगा नहीं, डिड कट जाएगा, हैव कट जाएगा, हैड कट जाएगा, तो ये ना वाज लगेगा, ठीक है ना। तो I was, ठीक है ना, क्योंकि सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब में I N G है, इसलिए वाज ही चुनेंगे हम, ठीक है। तो option B is the right answer. उसके बाद से है 79 number, he dash dash me not to go out today, तो ही सी इट एक नाम के साथ ए सी एस लगता है, या अगर हेल्पिंग वर्ब है तो वर्ब में I N G लगता है, ठीक है ना। तो हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं, तो एडवाइस तो होगा नहीं क्योंकि ए सी एस नहीं है, ठीक है ना। और हैज़ तो है नहीं, हैव दिया है, ठीक है ना। और एडवाइजिंग तो होगा नहीं क्योंकि यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब नहीं दिया हुआ, इसलिए एडवाइज हो जाएगा, option C is the right answer. अब आगे देखेंगे you are dash dash dash, यानी खाली स्थान दिया है वेरी फास्ट, तो 80 का सही उत्तर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, क्योंकि यू के साथ यानी अगर सब्जेक्ट के साथ अगर हेल्पिंग वर्ब दिया है तो आने वाला मेन वर्ब में I N G हो जाएगा, इसलिए ड्राइव तो होगा नहीं, यू आर ड्राइव तो होगा नहीं, ड्राइवन होगा नहीं, ठीक है ना, और will drive तो होगा नहीं, तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा option C is the right answer. उसके बाद से अगला इक्यासी नंबर देखेंगे, he said that he dash dash football, तो इक्यासी का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है।
उसके बाद से अगला प्रश्न देखेंगे, मैं समझाऊंगा तो थोड़ा ज़्यादा समय लग जाएगा, इसलिए संतानवे नंबर प्रश्न को देखिए। संतानवे संतानवे नाइन्टी सेवन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है ना। उसके बाद से 98 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है ना। उसके बाद से 99 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। उसके बाद से 100 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद से 51 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। उसके बाद से 52 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। उसके बाद से 53 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, ठीक है। अब आगे देखेंगे 57 का, 57 का देखेंगे यहाँ पर 57 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, ठीक है। उसके बाद से हम लोग बढ़ेंगे 58, 58 का प्र, जो प्रश्न दिया है उसका सही उत्तर हो जाएगा 58 का सी। उसके बाद से आगे देखेंगे 59 का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। उसके बाद से हम देखेंगे 60 नंबर प्रश्न है और उसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। ये बिल्कुल आपके बुक से ही पूछा है, ठीक है ना, कंटेंट बेस्ड क्वेश्चन है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, सॉरी हाँ अगला प्रश्न देखें 70 नंबर एंटोनिज्म, ठीक है। तो 70 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद से इकहत्तर दिया है एंटोनिज्म ऑफ हार्मोनी इज 71 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ठीक है। उसके बाद से फिर एक्टिव पैसिव वॉइस से पूछा है, ठीक है ना, तो 72 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। उसके बाद से देखेंगे 61 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। उसके बाद से 62 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। उसके बाद से 63 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। 64 का सही उत्तर क्या हो जाएगा, यहाँ स्पेलिंग बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना, तो देख लीजिए 63 भी स्पेलिंग बेस्ड क्वेश्चन था, तो 64 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना, स्पेलिंग देखिएगा आप लोग। 65 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना, स्पेलिंग बेस्ड क्वेश्चन है। 93 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। उसके बाद से है 94 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है। उसके बाद से 95 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी और अंततः 96 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। तो यहाँ होता है आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन समाप्त।